अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आप लोगों के साथ शादियों में मिलने वाले Russian kabab का रेसिपी शेयर करूंगी,
चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ।
जिसके लिए मैंने यहाँ एक पैन में आधा कप ग्रेटेड गाजर, आधा कप ग्रेटेड शिमला मिर्ची, तीन से चार हरी मिर्ची को बारीक चॉप्ड कर लिया था वो डालेंगे। 300 ग्राम Boneless Chicken लिया है वो डाल लेंगे। यहाँ मैंने ऑथेंटिक रेसिपी शेयर की है। कम चिकन में भी आप अच्छे क्वांटिटी में आप Russian kabab तैयार कर सकते हो। लास्ट में एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून काली मिर्चों का powder, दो कप पानी डालेंगे और कवर करके कुक करेंगे पानी ड्राई होने तक और चिकन गलने तक। अब चिकन भी कुक हो गया है और पानी ड्राई भी हो गया है। इसे हम ठंडा करके चिकन श्रेड कर लेंगे। अब यहाँ हमने एक पैन में दो टेबलस्पून butter लेके दो टीस्पून जीरा,
आधा कप चॉप्ड गाजर, आधा कप चॉप्ड बीन्स।
दो से तीन मिनट के लिए सौटे करेंगे। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के भूनेंगे कच्चापन जाने तक। एक कप maida डालेंगे और सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और maida को भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए। बहुत अच्छी तरीके से maida भून गया है। अब इसमें हम एक ग्लास Chicken stock डालेंगे। मेरे पास रखा हुआ था, आप लोग एक ग्लास पानी डाल के Chicken stock cube डाल लीजिएगा अगर Chicken stock अवेलेबल नहीं हो तो। अब इस मिक्सचर को हम इतना पका लेंगे जब तक कि एक थिक सी कंसिस्टेंसी ना मिल जाए। जिस तरीके का हमें थिक मिक्सचर चाहिए था हो गया है। अब इसमें हम आधा किलो बॉइल्ड मैश्ड आलू डालेंगे। आप चाहें तो आलू को ग्रेट भी कर सकते हो या फिर मैश करके डाल लीजिएगा। अब इसमें हम दो tablespoon red chilli sauce, दो टेबलस्पून green chilli sauce, दो टेबलस्पून zeera powder और लास्ट में एक Maggi masala cube डालेंगे, ऑप्शनल है। अच्छे से मिक्स करेंगे इन सब मसालों को डाल के दो मिनट के लिए कुक करेंगे और इस मिक्सचर को भी ठंडा कर लेंगे। यहाँ देखिए इस तरीके का हमें कंसिस्टेंसी चाहिए, नहीं ज़्यादा थिक होना चाहिए नहीं ज़्यादा पतला। ये वाली सेवई का पैकेट लिया है मैंने जो रोस्टेड होती है। एक पैकेट को लेके अच्छे से हाथों से क्रस्ट कर लेंगे। अब एक बाउल में दो अंडे लिए हैं जिसके साथ एक टीस्पून काली मिर्चों का powder, एक हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ कप दूध डाल के फेंट लेंगे अच्छे से। श्रेडेड चिकन में आलू के मिक्सचर को डाल के मिक्स करेंगे।
दो मुट्ठी फ्रेश धनिया की पत्ती डालेंगे। मिक्स करेंगे और साथ ही इसमें एक बाइंडिंग लाने के लिए लास्ट में एक कप bread crumbs डाल के बहुत अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। इस तरीके का मिक्सचर हमें चाहिए। अगर मिक्सचर पतला हो तो आप हाफ कप bread crumbs और मिला लीजिएगा। अब इनके पैटीज़ बनाएंगे। egg के बैटर में डिप करके सिवैयों से कोट कर लेंगे। और इस तरीके से एक एक करके सारे तैयार करके ट्रे पे रख लेंगे। फ्रीज़र में सेट करेंगे दो घंटों के लिए और एक एयरटाइट कंटेनर या जिपलॉक बैग में डाल के फ्रीज़ कर लेंगे। आप लोग इस तरीके से Russian kabab को बना के एक मंथ तक आराम से स्टोर कर सकते हो फ्रीज़र में। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई करिएगा या फिर शैलो फ्राई कर लीजिएगा। और इस तरीके से हमारे शादियों में मिलने वाले Russian kabab तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो ट्राई करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मेरे चैनल पे नए हो तो वन टाइम सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर अपकमिंग रेसिपीज़ के लिए। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।